तो गाइस कैसे हो आप लोग। तो Swallowed Star के Next in novel के एपिसोड नंबर 472 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि यहाँ पे लूफिंग अपने रिमोट ओशन के साथ स्टार टावर में कुछ न कुछ कर रहा था, जिसको कि हम अभी बताएंगे। यहाँ पे लूफिंग ने किया क्या होता है कि अपने पूरे के पूरे रिमोट ओशन को स्टार टावर के अंदर ही डाल दिया होता है, जो कि क्या है आपको नहीं समझ में आया तो ये बैटल फील्ड में समझ में आया कि लूफिंग ने ऐसा क्यों किया। अब यहाँ पे प्राइमा सिटी लूफेंग से पूछते कि जल्दी आ जाओ, यहाँ पे वो कभी भी यहाँ पे आ सकते हैं और यहाँ पे वो सी हुआ लीडर अर्थ पे आए हैं। तो लूफेंग यहाँ पे घबराने लगता है कि क्या वो अर्थ पे आया है। यहाँ पे लूफेंग के अर्थ बहुत ही प्रीशियस था। तो प्राइमा सिटी कहते हैं कि नहीं जब घबराओ मत, वो अकेले आया है, वो यहाँ पे सिर्फ नेगोशिएशन करने के लिए आया हुआ है। तो ये सुनकर वो हैरान हो जाता है कि क्या आखिरकार वो तो फ्रीडम अलायंस का या रिप्रेजेंटेशन है, तो वह अकेले क्यों आया है। तो यहाँ पे लूफेंग को कहते बस जाके मिलो, हो सकता है कि कुछ वहाँ पे बात बन जाए। यहाँ पे हमें पता चला कि आखिरकार सी हुआ लीडर क्यों यहाँ पे आया हुआ है, क्या वो फ्रीडम अलायंस ह्यूमन से ज्वाइन करने वाले हैं या फिर कुछ और ही होने वाला है। तो हमें लूफेंग को दिखाया जाता है जो कि ट्रैवल करते हुए अपने अर्थ के पास आ चुका होता है ताकि वो आ सके। अब हमें सी हुआ लीडर को आया दिखाया जाता है जो कि उन सबको देख रहा होता है। वो फैमिली पूरे के पूरे अर्थ को वो देखकर पूरी तरह से हैरान हो जाता है और यहाँ पे वो उन सब की तरफ देखने लगता है। यहाँ पे दिखाया जाता है कि उसने कई सारे अट्रैक्शन को, वो बहुत ही सिंपल बंदा था, वो उन सबको देखने लगता है, उन सबके लाइफ को। यहाँ पे लूफेंग को देखकर पूरी तरह से हैरान था कि ये सब कितना ही अच्छा है। अब यहाँ पे मैं अर्थ की ब्यूटी को तो एक्सप्लेन नहीं करने जाऊंगा ना। तो यहाँ पे हमें लूफेंग को दिखाया जाता है, आके कहता है सी हुआ लीडर। अब वो पीछे मुड़कर देखता है, वो स्माइल करता है, कहता है लूफेंग। अब यहाँ पे लूफेंग कहता है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि सी हुआ लीडर यहाँ पे मुझसे मिलेंगे। इसके बाद वो वहाँ से टॉक करते हैं, जिसके बाद वो कहते हैं कि बताइए आपके यहाँ पे आने का क्या कारण है। जहाँ पे सी हुआ लीडर कहते हैं तुम सारी ह्यूमंस, मैं यहाँ पे तुम्हारी टीचर ओरिजिन का सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ, स्पेशली वर्चुअल यूनिवर्स जो कि तुम्हारे टीचर ओरिजिन ने बनाया है, जिसके कारण हम लोग बहुत ही अच्छे से कल्टीवेट कर सकते हैं। तो लूफेंग भी हमें बढ़ता है क्योंकि वर्चुअल यूनिवर्स इस वर्ल्ड के अंदर बहुत ही डिफरेंस लाता है। ये वर्चुअल यूनिवर्स बहुत ही यूजफुल है ह्यूमंस के लिए। अब यहाँ पे और भी बात करने लगते हैं, जहाँ पे दिखाया जाता है लूफेंग को जो कहते हैं कि आप भी यहाँ पे टैलेंट्स ऑफ वॉर में हैं और इस वक्त मैं ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं हूँ। यहाँ पे उनमें जो बात होने लगती है वो यहाँ पे शुरुआत में थोड़ी बोरिंग टाइप है, बकवास टाइप है, जो कि ऐसे ही आज लोकल बातें हो रही, तो इसको मैं स्किप करता हूँ। दिखाया जाता है सीहुआ लीडर को जो कहते हैं कि लूफेंग मैं यहाँ आने का पर्पज़ बिल्कुल ही सिंपल है। तुम जानते हो कि मेजर ग्रुप्स ऑफ पावर्स यहाँ पे इंटायर प्राइमरी यूनिवर्स में तुम्हारा हमारा फाइनल चॉइस को देख रही है कि फ्रीडम अलायंस किसके तरफ ज्वाइन होगी।
और मेरे शब्द से ही यहाँ पे विनर डिसाइड होगा। तो यहाँ पर लुफेंग भी हामी भरता है। जहाँ पे सीवा लीडर कहते हैं कि मैं ये बताना चाहता हूँ कि अभी फ्रीडम अलायंस में स्प्लिट्स हो चुके हैं, मतलब यहाँ पे दो ग्रुप बन चुके हैं जो कि ह्यूमंस कैंप और दूसरा दूसरे तरफ जाना चाहती है। इसी कारण यहाँ पे बहुत ही है मेरा पर्सस यहाँ पे आने का सिर्फ ये है कि मुझे ये जानना है कि यहाँ पे कैसे मैं ultimate limit of universe supreme master तक को जान सकूँ। तो ये सुनकर लूफेंग उसकी तरफ देखने लगता है, जिसको देखकर कहते हैं इतना रिजेक्ट मत करो, रस्क मत करो, मैं यहाँ पर खुद को रिप्रेजेंट करने आया हूँ, मैं यहाँ पे ये प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हें यहाँ पे हमेशा साथ में रहूँगा, मैं तुम्हारे ह्यूमंस कैंप पे रहूँगा और मुझे बस थोड़ा सा इनहेरिटेंस चाहिए, मैं किसी को भी नहीं दूंगा। तो ये सुनकर वो कहते हैं क्या सच में? अब यहाँ पे वो कहते हैं हाँ एग्जैक्टली यही मेरा मतलब है, मैं फ्रीडम अलायंस की डिमांड्स को यहाँ फुलफिल कर सकता हूँ, तुम्हें सिर्फ मुझे देना है। यहाँ पे मेरे अंदर भी दो टीम बन चुकी है, मैं नहीं जानता हूँ कि आखिर क्या होगा और यहाँ पे अब तुम्हारा फैसला है। वो कहता है तुम्हारा क्या पर्पज़ है, मैं प्रपोजल के बारे में क्या सोचा है। लूफेंग सोचने लगता है कि आखिर क्या, और वो कहता है मुझे मूवमेंट दो, जिसके बाद वो प्राइमा के सिटी लीडर्स जाके सारी चीज़ें बता देता है कि उन्हें सिर्फ अकेले ही कल्टीवेशन चाहिए, जिसको सुनकर वो कहते हैं कि अगर देखा जाए अकेले तो एक सिंगल यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर उतना ज़्यादा बड़ा पिक्चर नहीं है जो कि पूरे के पूरे बैटल को यहाँ पे चेंज कर सकता है, लेकिन यहाँ पे एक्सचेंज में 400 यूनिवर्स मास्टर मिल सकते हैं जो कि एक डील अच्छा है। और ये इसमें यहाँ पे रिग्रेट करने की भी नहीं बात है। अब यहाँ पे प्राइमा क्यूरियोसिटी एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे मसला था कि यहाँ पे लूफेंग पहले एक इन्फॉर्मेशन सीहुआ लीडर को देगा और सेकंड तब देगा जब वॉर ख़त्म हो जाएगा, और यही उनका एक रीजन था। दिखाया जाता है कि लूफेंग कहता है कि यहाँ पे एग्री हो चुका। लूफेंग भी वही कंडीशन बनाता है कि 1/3 इन्फॉर्मेशन वॉर के पहले मिलेगी और वॉर खत्म होने के बाद यहाँ पे आपको 2/3 इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो वो भी कहते हैं डील। जब यहाँ पे वो कहता है तो इन्फॉर्मेशन कब मिलेगी, तो लूफेंग कहता है बहुत ही जल्दी। और यहाँ पे वो कहता है कि जबकि आप रिक्वेस्ट हो चुके हैं तो यहाँ पे मैं ऐसा ही करने वाला हूँ। यहाँ पे लूफेंग बहुत ही अच्छे से मान चुका होता है कि यहाँ पे अगर उनके तरफ वो मिल गया तो उनके लिए बहुत ही अच्छा होगा। फ्रीडम अलायंस के अंदर बहुत ही यूनिवर्स मास्टर आते हैं, वो सब दिखाया जाता है। हाफ ऑफ मंथ गुजर चुका होता है, लूफेंग ने उसके 1/3 इन्फॉर्मेशन को दे दिया होता है। यहाँ पे हम दिखाया जाता है सीहुआ लीडर को जो फाइनली एक पीस ऑफ न्यूज़ भेजते हैं क्योंकि उन्हें इनहेरिटेंस मिल चुकी होती है। वो कहते हैं कि फाइनली अलायंस ने ये डिसाइड किया कि वो ह्यूमन कैंप को ज्वाइन करेंगे और ये न्यूज़ चारों तरफ फैल जाती है। अभी तक बहुत ही लंबा लंबा अरसा गुजर गया होता है, समझ लो कुछ सालों का ही, जहाँ पे वो सभी ये न्यूज़ आ चुकी थी, जिसको सुनकर वो सभी पूरी तरह से हैरान हो चुके होते हैं क्या आखिरकार कैसे हो सकता है। जितने भी यूनाइटेड फोर्स के होते हैं ना, वो सभी हैरान हो चुके थे। अब सिटी माउंटेन गेस्ट को भी यूनाइटेड फोर्स ने कहा था, लेकिन वो भी यहाँ पे नहीं ज्वाइन हुए होते हैं। अब वो सभी यहाँ पे बिल्कुल ही हैरान हो चुके होते हैं। अब यहाँ पे हमें समझने लगता है, यहाँ पे वो लोग बात करने लगते हैं कि आखिरकार सिटिंग माउंटेन गेस्ट और लूफेंग के अंदर का रिलेशनशिप क्या है, और ये डिस्कशन यहाँ पे होने लगता है। और हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो सब पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं कि असल में उन्हें समझ में आता है कि टीचर और डिस्पल, सिटिंग माउंटेन और लूफेंग में टीचर और डिस्पल का यहाँ पे हो सकता है रिलेशन नहीं तो ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे हर एक समय सिटी माउंटेन गेस्ट उसको यहाँ बचाते आए। इस यूनिवर्स में टीचर और डिस्पल से बड़ा रिलेशन और हो ही क्या सकता है। और वो समझ जाते हैं, वो गुस्सा भी थे कि आखिरकार सिटी माउंटेन गेस्ट लू फैंग के टीचर कैसे हो सकते हैं, जरूर यहाँ पे टीचर के बेनिफिट से ही ये हो सकता है। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आखिर कब रिवील हो गया, तो देखो ये भी रिवील हो गया। और आपके कई सामान में क्वेश्चन होंगे कि लू फैंग अपने टीचर को युवान को कब यहाँ पे रिवाइव करेगा, तो वॉर बहुत ही जल्दी खत्म होने वाली है और कुछ ही एपिसोड्स में लू फैंग उनको भी रिवाइव कर देगा। अब यहाँ पे वो लोग बहुत ही गुस्सा कर रहे थे कि आखिर कैसे हो सकता है वो सिटी माउंटेन गेस्ट पहले तो flame empire now Milky Way galaxy को यहाँ पे और भी कल्टीवेट करवा रहा, बहुत ही गुस्सा हो रहे होते हैं। यहाँ पे ऐसे ही बात हो रही होती है, वो सभी इन्हीं सब के चीज़ के बारे में बात हो रही है। लेकिन तभी वहाँ पे न्यूज़ आता है, जो कि न्यूज़ आ चुका होता है फ्रीडम अलायंस की तरफ से कि उनका न्यूज़ पता चल जाता है कि फ्रीडम अलायंस ने ह्यूमन कैंप को ज्वाइन कर दिया, जिसको देखकर वो सभी हैरान हो जाते हैं और कहते हैं ये अच्छा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे फ्रीडम अलायंस ह्यूमंस की तरफ पहुंच गए तो यहाँ पे वो बच नहीं सकते हैं, वो बिल्कुल ही हार जाएंगे। यहाँ पे हमें स्पेस मास्टर को दिखाया जाता है जो कहता है कि हमें जल्दी से एक्ट करना चाहिए, अभी यहाँ पे वो उन सब के टीम्स के साथ नहीं मिले होंगे, हमें जल्दी से जाके ह्यूमंस पे अटैक करना चाहिए। और ये सुनकर सब लोग रेडी हो जाते हैं और कहते हैं फ्रीडम अलायंस सिर्फ न्यूज़ को ये पहुँचाए हैं, वो अभी तक वहाँ पे नहीं आए हुए हैं, ये जरूर ये हमारे पास राइट मौका है कि उनके आने से पहले ही हम लोग ह्यूमन को मार दे। सब लोग ऐसा ही करते हैं, टाइम का फुल फुल यूज़ करते हैं और सब लोग अटैक करने के लिए निकल गए थे। अब यहाँ पे उन्होंने तो न्यूज़ निकाल दी थी, लेकिन उनकी टीम ह्यूमन के पास पहुंची नहीं थी पहली बात में, जिसके कारण वो इन सब का यूज़ करने वाले थे। सब लोग प्लान बनाए बिना यहाँ पे सब लोग आ जाते हैं, कहते चलो हमें पूरी फोकस के स्ट्रेंथ के साथ उन पर अटैक करना होगा और सभी निकल जाते हैं। सबके अंदर अंदर ग्रुप में 40 यूनिवर्स मास्टर होंगे जिनको लीड करेंगे एक सुप्रीम यूनिवर्स मास्टर, और सभी आगे बढ़ने लगते हैं। यहाँ पे टोटल 11 यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर थे। Shock demon ancestor, dream demon ancestor, father god of Ottoman race, empress of Bucklands, devil ancestor, prison clan, holy master, crystal clan, northern territory alliance master, space ancestor, black universe creator, E zero virtual real devil god, ये सभी यूनाइटेड फोर्स के थे। सभी लोग निकल पाते हैं। ये ऐसा वार था जहाँ पे इनको करो या मरो था, कैसे भी करके हराना था या फिर हार के आ जाना है। फिर हमें दिखाया जाता है कि वो सब अटैक करने के लिए आ चुके होते हैं। प्राइम सिटी लीडर का भी न्यूज़ सुनाई देता है जहाँ पे वो सब खुश थे कि यहाँ पे अलायंस उन सब के साथ यहाँ पे ज्वाइन हो चुके हैं। लेकिन हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे उनके पास भी न्यूज़ आ चुकी थी और रिमोट मास्टर को भी पता चल जाता कि यूनाइटेड फोर्स वाले उन पे अटैक कर रहे थे, जिसको जानकर वो पूरी तरह से यहाँ पे घबरा जाते हैं क्योंकि वो अलायंस वाले बंदे उनके पास नहीं आया था। अगर यहाँ पे इतने पावरफुल फोर्स से उन पे अटैक किया जाएगा तो ये बहुत ही डेडली हो सकता है। यहाँ पे वो कहते हैं नहीं अच्छा नहीं हुआ, जल्दी से रहो, जितने भी यूनिवर्स मास्टर सबको यहाँ पे जमा करो, वॉर का टाइम आ चुका है। और चारों तरफ यहाँ फैल जाती है। सिटी लीडर कहते हैं कि टीचर ओरिजिन ने बड़ी डिस्कवर की है, जो यूनाइटेड फोर्स है डेमन्स ऑटोमन्स के वो सभी यहाँ पे आ रहे हैं और सब लोग तैयारी करने लगते हैं। सब लोग black prison tower, supreme ट्रूथवेस्ट हर एक चीज़ को निकाल लेते हैं, सब लोग वहाँ पे जाने वाले थे। अब यहाँ पे मसला था कि जितने भी लोकल लोग थे जो कि यहाँ पे कमजोर थे, जैसे अनडाइंग यूनिवर्स नाइट, उन सबको सेव करना, तो उन सबको पहले ही वहाँ से निकाल देते हैं। अनडाइंग फाइटर सेक्टर और उन सबको गॉड कंट्री ट्रांसपोर्टेशन से वो लोग यहाँ पे हटा देते ताकि उन सब की यहाँ पे मौत ना हो। लूफेंग ऐसा ही करता, चारों तरफ यहाँ अफरा तफरी हो जाती है और यहाँ पे लूफिंग स्टार टावर तक को निकाल लेता। अब दिखाया जाता है 11 मैसिव ऑब्जेक्ट जो कि वर्ल्ड स्पेस को कवर की हुई थी, वो ह्यूमन प्राइम सीक्रेट रीजन में आ चुके होते हैं। यहाँ पे सबको भी न्यूज़ मिल चुकी होती है, सब लोग टेलीपोर्ट करके वहाँ पे आ चुके होते हैं और सडनली वो सारे massive place type to trace world space में वैनिश हो जाते हैं और सब लोग फाइट के लिए इंतजार था। अब दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो सभी 11 टावरिंग प्लेस थे वहाँ पे आ जाते हैं, लेकिन देखते क्या है कि यहाँ पर तो एक भी इंसान है नहीं और हैरान हो जाते कि आखिर कैसे हो सकता है। सब लोग पूरी तरह से हैरान थे कि वो कैसे कर सकते, वो क्या थे डरपोक ह्यूमंस ऐसा कैसे कर सकते। अब पहले उन्होंने अपने गॉड कंट्री ट्रांसपोर्टेशन से यूज़ करके सारे को हटा दिया था या कि यहाँ पे कोई भी मार ना जाए। तभी दिखाया जाता है कि स्टार टावर वहाँ अपीयर होता है, ब्लैक प्रिजन टावर अपीयर होता है और वहाँ पे 139 यूनिवर्स मास्टर भी आ चुके होते हैं। एक ही जगह पे दिखाया जाता है चारों तरफ के बंदे वो सभी 139 यूनिवर्स मास्टर अपने जॉइंट सोल अटैक से उन सब पे अटैक करते हैं, जिसको देखकर यूनाइटेड फोर्स कहते हैं कि यहाँ पे कुछ तो अलग है, जल्दी से यहाँ पे उन सब से बचो। और लोग बचने की कोशिश करते हैं, वो सब इसको ब्लॉक करने की कोशिश करते हैं। अब दिखाया जाता है 139 फोर्स का पावर इतना ज़्यादा होता है कि एक साल में सिर्फ 40 यूनिवर्स मास्टर के होते हैं, सिंगल यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर होता है। इनका डिसएडवांटेज बहुत ज़्यादा होता है, सब मिलके एक ही साथ अटैक करते हैं और यहाँ पे इस ब्लो के कारण वो इसको फोर्स ऑफ भी नहीं कर सकते। और दिखाया जाता है कि 40 यूनिवर्स मास्टर सोल अटैक से यहाँ पे हिट हो जाते हैं। अब मैंने आपको पहले ही बताया कि वो लोग ग्रुप में आ रहे होते हैं, 40-40 करके यहाँ पे टीम बना के आ रहे होते हैं और लू फेंग ने पूरी ही टीम के साथ एक ही 40 पे अटैक कर दिया होता है। यहाँ पे दिखाया जाता है कि 10 टीम्स थे और ह्यूमंस कैंप ने उन पे अटैक कर दिया था और यहाँ पे उन सब की हार होने वाली थी, कुछ भी नहीं कर सकते थे और कहते अटैक करो, हम यहाँ पे इन सबको इतनी आसानी से जाने नहीं दे सकते हैं। अब दिखाया जाता है 11 plus type 2 trace united force ever power कर रही थी, स्टार टावर से लू फेंग उन पर अटैक करने लगता है, वो सब सप्रेस होने लगते हैं।
वो सब कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर सब लोग यहाँ पे वो रिपोर्ट निकालने लगते हैं कि हम सब क्या कर सकते हैं। अब प्राइमर के सिटी लीडर कहते हैं कि अभी के लिए हम सिर्फ वेट ही कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने 1 और 2 यूनिवर्स मास्टर को मार दिया था और बाकी सब यहाँ पे बच चुके थे, क्योंकि उनके पास भी अपने प्लेस टाइप 2 ट्वेल्व थे। और कहते हैं कि हमें स्टार टावर में रुकना होगा जब तक कि फ्रीडम अलायंस यहाँ पे आने जाए। वो सब डिसाइड करते हैं, क्योंकि यहाँ पे 40 को तो वो हरा नहीं पाए, कुछ ही को मार पाए थे, लेकिन और सब भी टीम वहाँ पे आने वाली थी और उन सबसे फाइट किया था, उन सब पे बहुत ही भारी संकट आ जाएगा, जिसके कारण दिखाया जाता है कि वहाँ पे सब लोग स्टार टावर में आ जाते हैं और देखते ही देखते 400 यूनिवर्स मास्टर वहाँ पे आ चुके होते हैं। शिवू को भी दिखाया जाता है, सिहुआ नाइट यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर को, जो कि आ जाते हैं। उन्हें भी पता चल जाता है कि ये कैसे हुआ, उन्हें तो अपना मिल चुका था, वो भी इस न्यूज़ के बारे में समझ चुके थे और उन्हें जैसा एक्सपेक्ट किया था वैसे ही, और वो लोग उस तरफ के लिए निकल जाते हैं ताकि वो ह्यूमंस की मदद कर सकें और लोग आगे जाने लगते हैं। अब हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे 400 यूनिवर्स मास्टर्स मौजूद होते हैं, जो कि यहाँ पे वो कहते हैं कि आखिर हम लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं। अब मैंने आपको जैसे पहले ही बताया कि 400 यूनिवर्स मास्टर तो मुठभेड़ हो रही है और वो सब यहाँ पे ऐसा कैसे कर सकते हैं। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि वहाँ पे जो यूनिवर्स मास्टर थे उनमें से कुछ न कुछ ऐसा गद्दार था जो कि असल में उनके साथ मिला हुआ था डेमन्स इन सब के साथ, जहाँ पे ऑब्वियसली सिहुआ लीडर को पता चल जाता है कि हमारे अंदर ही ऐसा कोई है जो कि उन सब के साथ मिला हुआ। उन्होंने इस न्यूज़ को, जिसके बाद वो सब ह्यूमंस को बचाने के लिए निकल जाते हैं और 400 यूनिवर्स मास्टर 6 टीम्स में स्प्लिट हो जाते हैं और 70 यूनिवर्स मास्टर एक टीम में थी जो कि उनके एरोगेंस को दर्शाती है। प्राइमर सेक्रेटरी के ह्यूमन टेरिटरी को दिखाया जाता है, जहां पे वो लोग आगे बढ़ने लगते हैं, स्टार टावर पे अटैक होने लगती है, लेकिन क्या स्टार टावर को चाहकर भी यहाँ डैमेज नहीं कर सकते, वो लोग कुछ भी नहीं कर सकते। लूफिंग स्टार टावर को कंट्रोल कर रहा था, सब कुछ नहीं कर सकते, सब लोग मिलके अटैक कर रहे थे लेकिन कुछ नहीं हो रहा होता है। जहाँ पे हमें स्टार टावर के पीछे प्राइमर के उस सिटी में पैंगो मास्टर इन सबको दिखाया जाता है। लूफिंग हंसते हुए कहता है जितना हमला करना है कर लो, यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला है। जहाँ पे वो ऐसा ही करता है। लूफिंग के पास अपनी एंडलेस रिमोट ओशन थी जो कि उसके अंदर थी और यहाँ पे वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। वो लोग खुश थे क्योंकि यहाँ पे जब तक यहाँ पे अलायंस वाले नहीं आ जाते तब तक उन्हें वेट करना है, तब उनके बाद ये फाइट और भी ईजी हो जाएगा। वो सब वेट करने लगते हैं। अब यहाँ पे प्राइमर क्यूरियोसिटी लूफेंग की तरफ देख कर कहते हैं लूफेंग तुम आखिर इतने डेयरिंग कैसे हो सकते हो। लेकिन लूफेंग यहाँ पे जानता था कि यहाँ पे कुछ भी खतरा हो सकता है। लूफेंग यहाँ पे ये भी सीन को रखा था कि अगर अलायंस उनके साथ ज्वाइन नहीं हुआ तो क्या हो सकता है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वो सब वेट कर रहे थे, तभी अलायंस वाले भी वहाँ आ जाते हैं और सभी लोग एक्साइटेड हो जाते हैं। वर्ल्ड स्पेस के 11 प्लेस टाइप 2 को दिखाया जाता है जो कि ह्यूमंस पे अटैक कर रहे थे। फ्रीडम अलायंस भी वहाँ पे आ चुके होते हैं, जिसको देखकर वो लोग हैरान हो चुके होते हैं। फ्रीडम अलायंस अपने 6 पैलेस टाइप 2 12 के साथ वहाँ पे आते हैं और कहते हैं ह्यूमंस हम लोग आ चुके हैं। प्राइमा के सिटी लीडर कहते हैं कि Freedom alliance तुम लोग वेट कैसा कर रहे हो, चलो जल्दी करो, ह्यूमंस की मदद करो, हम दोनों मिलके यूनाइटेड फोर्स को हरा सकते हैं। लेकिन दिखाया जाता है कि यहाँ पे वो कहते हैं इतनी जल्दबाजी कहाँ, जिसको सुनकर प्राइमा सिटी एनजीएस हो जाते, परेशान होने लगते हैं। वहाँ पे वो कहता है कि ह्यूमंस तुम्हें इन्फॉर्मेशन को देना होगा, जैसे कि हमने वॉर से एग्रीड किए हैं कि तुम्हें हमें कुछ पोषण देना होगा, चलो हमें दो। यहाँ पे वहाँ दिखाया जाता है 6 फैक्शंस में जो ह्यूमंस जो अलायंस बने हुए थे वो सारे आके डिमांड करने लगते कि हमें इनहेरिटेंस का पार्ट चाहिए, जिसको देखकर वो सभी हैरान हो जाते हैं। अब हमें पता चलता है कि सी हुआ लीडर को उन्होंने निकाल लिया होता है लीडर की पोजीशन से, मतलब कि यहाँ पे लूफेंग का जो किया था वो वेस्ट हो चुका था। उन्होंने 6 फैक्शन को बना लिया था, 6 फैक्शन के अलग अलग लीडर थे। अब यहाँ पे प्राइमा सिटी कहते हैं कि डियर फ्रीडम अलायंस चिंता मत करो, हम लोग यहाँ पे तुम्हें इनहेरिटेंस के पोर्शन को देंगे। तो ये सुनकर वो लोग हामी बढ़ते हैं। जहाँ पे दिखाया जाता है प्राइमा सिटी उन्हें कुछ पोर्शन देते हैं इनहेरिटेंस के और कहते हैं चलो इसको केयरफुली देखो। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो वर्चुअल यूनिवर्स से 400 यूनिवर्स मास्टर को large amount of information pass out कर देते हैं ताकि वो उन सबको पढ़ सकें। दिखाया जाता है कि लूफेंग कहते हैं ये तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन है, लेकिन वो कहते हैं चिंता मत करो। और दिखाया जाता है कि वो इन्फॉर्मेशन देने के बाद वेट करने लगते हैं कि आखिरकार फ्रीडम अलायंस क्या यहाँ पे डिसाइड करती है। टाइम पास होने लगता है और यहाँ पे 9 स्टोरी से वो सब देख रहे होते हैं कि आखिरकार वो क्या होगा। सडनली दिखाया जाता है कि वो सब वेट कर रहे होते हैं उनके रिप्लाई का कि आखिर क्या हो सकता है, क्या वो लोग इसके लिए रेडी होंगे या फिर नहीं। अब दिखाया जाता है एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल के तरफ से भी बंदे आ चुके होते हैं जो कि लूफेंग और ह्यूमैनिटी की मदद करने के लिए आए हुए होते हैं। वो सभी स्टार टावर के अंदर आ चुके होते ताकि वो मदद कर सके। लेकिन यहाँ पे दिखाया जाता है कि एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल के तरफ से कमजोर लोग आए हुए थे जो कि अपने सेकंड बॉडी, मल्टीपल बॉडीज थे, उनके सेकंड बॉडीज को भेजे हुए थे। लूफेंग भी जानता था कि यहाँ पे एंसेस्ट्रल स्कूल वाले भी ऐसा ही कर रहे, वो सिर्फ भी अपने फायदे के लिए देखेंगे ही। अब दिखाया जाता है ऐसे ही उनमें बात होने लगती है, लेकिन क्या किया जाए, वो एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल ऐसे ही टाइम डिले कर रही है, ये सब तो वो जानते ताकि उन्हें और भी इनहेरिटेंस मिल सकी। अब वहाँ पे अपने में ट्रांसमिट करके बात कर रहे थे। अब ऐसे ही टाइम बीतने लगता है, वो सब फेट का इंतजार कर रहे थे कि आखिर वो क्या होगा। अब फ्रीडम अलायंस एंसेस्ट्रल स्कूल वहाँ पे आ चुके होते हैं, सब लोग ऑक्यूपाई दिए होते हैं। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है एक ओल्ड वाइस को जो कहती है कि आखिरकार वो यहाँ मूव क्यों नहीं चल रहे हैं, ये क्या हो रहा है। अब वहाँ पे वो इंतजार कर रहे थे कि आखिरकार यहाँ पे यूनाइटेड फोर्स किसका वेट करी, ह्यूमंस भी वेट कर रहे थे और वहाँ पे वर्ल्ड स्पेस में डेड साइलेंस थी। वो सभी उस इंफॉर्मेशन को पढ़ रहे होते हैं कि आखिरकार क्या किया जाए। दिखाया जाता है कि कई लोगों ने यहाँ उसको ख़त्म कर दिया होता, फिनिश कर दिया होता है। 6 पैस टाइप 2 ट्विस्ट सब अपनी आंखें आंखें खोलने लगते हैं। वहाँ पे सब लोग आपस में बात करने लगते हैं कि आखिर आपको इन्फॉर्मेशन कैसे मिली इनहेरिटेंस की। अब यहाँ पे कुछ को दिखाया जाता है जो कि इसे सेटिस्फाइड है, लेकिन कुछ कहते हैं बहुत ही नॉर्मल, कुछ कहते हैं टू ब्रीफ, और यहाँ पे अलग अलग थे जिनके अलग अलग विचार थे।
अब यहाँ पे तो एक ही चीज़ था कि वो सब यहाँ पे बात कर रहे थे, सब लोग आपस में बात कर रहे थे, लेकिन वो सी हुआ लीडर से बात नहीं कर रहे थे। मतलब कि सी हुआ लीडर को उन्होंने बिल्कुल ही वीरान कर दिया होता है। यहाँ पे ऐसे कई साथ हैं जो कि उनको सपोर्ट करने लगते हैं, लेकिन दिखाया जाता है उनमें से एक लाइट वॉकर मास्टर को जो कि वहाँ पे लीडर बना हुआ था उन सब का, जहाँ पे वो उन सब से पूछता और कहता है कि कैसा लगा, तो वो कहता है कि अभी तो ठीक है लेकिन हम आपको ही सपोर्ट करें। जहाँ पे लाइट वॉकर भी यहाँ पे बहुत ही कमीना निकला, कहता है कि हम लोग ह्यूमन से और भी डिटेल इन्फॉर्मेशन के बारे में मांगेंगे, अगर वो हमें प्रोवाइड करेंगे तो हम लोग यहाँ पे उनकी साथ देंगे। जहाँ पे वो इसी प्लान को फॉलो करने लगते हैं। वो लालची होते गए थे क्योंकि उन्हें इन्फॉर्मेशन चाहिए, और वो आके दिखाया जाता है कि वो आके कहता है कि यहाँ पे हमारे जितने भी है इन सबको रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि लूफेंग ये सभी हैरान हो जाते हैं कि क्या सी हुआ लीडर वो यहाँ पे उनके लीडर नहीं है बल्कि यहाँ पे लाइट वॉकर मास्टर है। यहाँ पे सी हुआ लीडर भी यहाँ पे बिल्कुल ही अपसेट थे। वो लूफेंग को सारी चीज़ें बता देता है कि आखिर क्या हो रहा है उनके बीच में ऐसा है, और वो सब ऐसा ही होता है। वो कहते हैं हमें ब्लेम मत करिए। अब यहाँ पे प्राइमा क्यूरियोसिटी भी कहते हैं लाइट वॉकर चलिए प्लीज़, जहाँ पे लाइट वॉकर कहता है कि हमने इनहेरिटेंस को पढ़ लिया लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग सेटिस्फाइड नहीं हैं, जिसको देखकर वो सारे शौक हो जाता है कि क्या सेटिस्फाइड नहीं है। अब लू फेंग ने उस इन्फॉर्मेशन को खुद से समराइज किया था, ये इतना है कि ये 3 यूनिवर्स इरास के पावर को टेम्प्ट कर सकते हैं, आखिरकार वो सेटिस्फाइड नहीं है। प्राइमा क्यूरियोसिटी कहते हैं कि लाइट वॉकर मास्टर आपके कहने का क्या मतलब है, जहाँ पे वो कहते हैं कि जो इनहेरिटेंस आपने दिया है वो रिस्क के वर्थ it नहीं है, हमारी अलायंस और भी जाती है, चलिए हमें और भी इंफॉर्मेशन दे दिए, हमें और भी कॉम्प्रिहेंसिव इंफॉर्मेशन चाहिए। जिसको देखकर वो कहते नहीं ऐसा नहीं हो सकता, और आपस में डिस्कस करने लगते हैं और कहते हैं कि, और वहाँ लूफेंग केओस सिटी लीडर लूफेंग से पूछते हैं क्या तुमने जो इन्फॉर्मेशन दिया था वो काफ़ी नहीं था। लूफेंग कहता है हाँ मैंने सही दिया था, ये काफ़ी था। तो यहाँ पे कहा था डार्कनेस की हम लोग जितना देंगे वो उतना ही मांगेंगे, वो और भी ज़्यादा लालची होती जाएंगे। जहाँ पे ये फाइनली डिसाइड करते प्राइमा क्यूरियोसिटी की हम तुम्हें नहीं दे सकते इससे ज़्यादा डिटेल इन्फॉर्मेशन, हम इतना नहीं कह सकते, हम लोग तुम्हें आधा बाकी इनहेरिटेंस वॉर के बाद देंगे। तो दिखाया जाता है लाइट वॉर का जो कहते हैं कि अगर ऐसा केस है तो हम लोग यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे, सॉरी जो आपने जो इन्फॉर्मेशन दी है वो बहुत ही कम है, चलो चलते हैं। जिसके बाद वो वर्चुअल से डिसअपियर हो जाते हैं, जिसको देखकर वो सभी हैरान हो जाते हैं। वो यहाँ पे अंदाज़ा नहीं लगाते कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है। वो यहाँ पे सोचना तो वो लोग सी हुआ से भी बात करने लगते हैं कि आखिरकार क्या हुआ। अब यहाँ पे सी हुआ भी अपनी सारी चीज़ें बताने लगता है कि आखिरकार ये कैसे हो रहा था। वही चीज़ आपस में मुठभेड़ होता है, लाइट वॉर के इन सबको भड़का दिया होता है। अब यहाँ पे हमें पूरी तरह से नहीं बताया जाता कि आखिरकार क्या हुआ है। और यहाँ पे हमें एक बहुत ही राज की बात पता चलती है कि यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन ह्यूमंस ने दी होती है उससे भी 10 गुना डिटेल इन्फॉर्मेशन उन्हें पहले से ही मिल चुकी होती है।
उन्हें ऊपर से ऑर्डर आया था कि हमें यूनाइटेड फोर्स के साथ मिलकर ह्यूमंस पे अटैक करना है, स्पेशली लूफेंग। और यहाँ पे वो सारी चीज़ें बताने लगता है, जहाँ पे वो पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है। और ये सभी ईस्टर्न एम्पायर होली लैंड और पर्पल होली लैंड्स की थी जो कि सर्वाइवल थी, वो इन्हें इनहेरिटेंस दे रही होती है और यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकती है। जहाँ पे हमें दिखाया जाता है सीयूआ लीडर जो कहते हैं कि पर्पल मून होली लैंड ने मुझे यहाँ पे मेंशन किया होता है इन्हीं चीज़ के बारे में और यही थे। अब यहाँ पे प्राइमर के सिटी लीडर कहते हैं कि अभी भी इनहेरिटेंस को गिव अप करना नहीं चाहते हैं, वो यहाँ पे इनहेरिटेंस मिली हुई इसको। और यहाँ पे पता चलता है कि फ्रीडम अलायंस ने यूनाइटेड फोर्स को ज्वाइन कर दिया था। अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे हुआ क्या। लू फेंग ने जो इन्फॉर्मेशन दी वो बहुत ही कम थी और यहाँ पे जो होली लैंड्स के बंदे थे वो जान चुके थे कि ह्यूमंस बहुत ही खतरा थे, लू फेंग ही बहुत ही बड़ा खतरा होने वाला है। इसके कारण उन्होंने पहले से उन सबको डिटेल इन्फॉर्मेशन दे दी थी और वो लोग यहाँ पे प्लान बनाते हैं कि वो लोग ह्यूमन से भी और भी डिटेल इन्फॉर्मेशन निकालेंगे। अगर उनकी डिटेल इन्फॉर्मेशन उन होली लैंड से ज़्यादा होगी तो वो ह्यूमंस का साथ देंगे। और उन होली लैंड ने उन्हें सुपारी दिया था कि हम तुम्हें इन्फॉर्मेशन देंगे, तुम लोगों को ह्यूमंस के साथ फाइट करनी यूनाइटेड अलायंस के साथ मिलके। तो जबकि यहाँ पे यूनाइटेड अलायंस और यहाँ पे फ्रीडम अलायंस एक साथ हो गए, उनकी जो यूनिवर्स मास्टर सुप्रीम मास्टर की संख्या है बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो चलो नेक्स्ट एपिसोड में देखते हैं कि आखिर क्या होने वाला है, क्या लूफेंग उन सबको बता पाएगा या फिर नहीं, और लूफेंग की आखिर वो अल्टीमेट प्लान क्या होने वाली है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और कोशिश करूंगा संडे को मैं वॉरकुफ सीरीज को ख़त्म कर दूं और 4 वीडियोस के लिए आऊं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।